देखते रहे ये UVN 08 खजराओं से बिनोध भार्थी की रिपोर्ट बड़ी खबर आ रही है विश्ब पिर्शिद परियतन नगरी खजराओं का मंगतेश्वर महादे मंदिर जो अतीप राचीनतम सिव मंदिर में से एक है सेंकडों बरसों से चली आ रही पुरानी सबता के चलते महासिब रात्री के तिन हजारों की संख्या में लोग खजराओं नगर आकर सिवसागर सरोबर में इसनानकर भगबान मंत गेश्वर को जल अर्पित करते हैं पुराततन काल से चली आ रही इस परंपरा का निर्बाहन आज भी उसी धर में आस्ता और विश्वाज के साथ किया जाता है खजराओं के मंदिर के निर्मान पश्चात जब इन मंदिरों को भारतिये पुरातन सरवेक्षण के आधीन किया गया तब के इस गजट नोटिफिकेशन के मात्यम चे इस पश्ट है कि महासिवरात्री पर्व के दिन पश्चिमी मंदिर समू के मंदिर पर महासिवरात्री पर्व के दिन आने बारे समस्त शरत दालियों को प्रवेश निसुल्क रखा जाएगा यह हर बर्स होता भी था लेकिन इस बर्स अचानक मंदिर के प्रवेश निसुल्क ना रखे जाने पर लोगों में काफी रोश ब्यापते खजराओं मंदिर में सरकारी मानता प्राप्त गाइड सिरी नरेंद कुमार शर्मा उर्फ बड़े पप्पु ने बताया देखते रह आपना नाम गाए मैं नरेंद्र शर्मा यहां पत्प्रदर्शक की रूप में खजराहों में काम करता हूं और आज बड़े दुख का उसे है कि पुरातन समय से यह मंदिर खजराहों के दर्शनारतियों के लिए खुले रहते थे फ्री रहते थे और आज एकदम से यह मंदि मंदरों का टिकेट लेना पड़ रहा है लोगों को आम जंता को यह बड़ा दुखत विशह है ना तो यहां पर मैंने देखा कि कोई रिस्पॉंसिबल आदमी है यह जो बता सके कि कानून बदल चुका है और ना कोई ऐसी जानकारिया है क्या मंदरों का निसुल के रहना गजट लोटिफिकेशन में था ऐसा कुछ प्रावदान है जहां तक मुझे ग्यान है कम से कम पचास साल से मैं देखता चला आ रहा हूं यह मंदर दर्सनारतियों के लिए खुले रहते थे तो आकर एकदम से ऐसा कौन सा कानून आजा कितने जाते थे लेकिन यह बड़ा दुख का विश्या है कि आज एकदम से इन्होंने बंद कर दिये और टिकेट लेना सुरू कर दिया है आज के दिन ऐसा नहीं होना चाहिए मैं जंता से और सरकार से थोड़ा सा निविदन करूंगा कि इसको देखें इसकार को आपका नाम क्या ह जानकारी आपको हमको तो जानकारी एह है कि जब से हमने स्वरात्री के दिन फ्री मंदर रही है आज हमने देखा है कि टिकेट लगने लगी है क्या यह गलत है एक काम गलत है ऐसा कभी नहीं हुगा स्वरात्री के दिन है जो और मंदर खुले रही है फ्री दर्शन रही है आज हमने देखा है कि टिकेट लग रही है और जन्ता से प्रसा लिया जा रहा है